Hello my friends, welcome to Adda247 Regulatory Bodies and SO. I'm your mentor Veer and I'm here with a very interesting video. आप लोगों की बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी कि यार देखो फेज़ वन हो चुका है, अब टाइम कहीं ना कहीं फेज़ वन और फेज़ टू के बीच में कम है, तो बच्चों के मन में ये डाउट है कि सर पहले से तैयारी ठीक है कर रहे थे बट उतनी नहीं हो पाई जितनी ज़रूरी थी, तो क्या आप हमारे कोई शॉर्टकट कोई शॉर्ट ट्रिक्स बता सकते हैं कि जिससे हमें पता लगे कि क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं जो एटलीस्ट हम वो ज़रूर अच्छे से करके जाए। देखो पहली चीज़ मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बोलूँगा, सक्सेस का कोई भी शॉर्टकट या शॉर्ट ट्रिक नहीं होती, मेहनत लगती है, बट स्टिल कुछ चीज़ें ज़रूर इंपॉर्टेंट होती हैं based on the previous year experience, और वही इस video में आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं, जिसमें मैं आपको बताऊंगा the important chapters of FM जो एटलीस्ट आपको ज़रूर करने चाहिए, वहां से मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इस video में उसके ही बारे में बात करते हैं। Let's get started. But before starting our video guys, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो please download our Adda247 app from the link given in the chat box, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। Download it and do check out the free material for different exams that we are offering. And दोस्तों कोई भी आप कोर्स बाय करें तो हमेशा ऐप के थ्रू करें, क्योंकि यहाँ आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिलता है। तो कोड है वाई फाइव एट वन, किसी भी कोर्स में एनरोल करना हो मैक्सिमम डिस्काउंट इस कोड पे मिलेगा फ्रॉम दी ऐप। एंड जल्दी से video के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन आ रहा है उसको दबा दो, एंड उसी के बराबर में बेल आइकन भी है उसको भी दबा दो, so that you will get the latest updated notifications of our videos. And आपकी प्रिपरेशन में ऐसी वीडियोस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो चलो दोस्तों बात करें important chapters की, तो पेज तो यहाँ पे ब्लैंक है, मैं क्या बताऊंगा, तो डायरेक्टली सिलेबस खोल लेते हैं, वहीं से बात करते हैं। क्योंकि क्या होता है कि देखो मेरा डिमार्केशन अलग हो सकता है, आपका डिमार्केशन कहीं ना कहीं स्टैंडर्ड सिलेबस के अकॉर्डिंग होना चाहिए, तो वहीं से मैं आपको बताऊंगा। तो let's open the PDF. तो ये रही दोस्तों आपकी पीडीएफ, ठीक है। एक एक करके हम स्टार्ट करेंगे, पहले फाइनेंस से स्टार्ट करते हैं, then will go to the management. तो देखो अगर आप एक चीज नोट करोगे, यहाँ पे लिखा हुआ है paper three general finance and management. तो जनरल फाइनेंस आपको आइडिया होना चाहिए देखो अपने सब्जेक्ट का बहुत, अगर हम सोचते हैं कि वो बहुत ही जो टिपिकल वाली फाइनेंस है उसकी जरूरत नहीं है, just basic just basic idea of finance is relevant. बाकी सिलेबस को ध्यान में रखते हुए अपने को कवर करना है, पीवाईक्यू को अपने को कवर करना है। पीवाईक्यू मैंने आपको कवर कराए हुए हैं, अगर आपने कवर नहीं किए हैं तो please do check out for the PYQs. Analysis के तौर पे मैंने आपको पूरे के पूरे 2019 और 2019 क्यों 2018, 19, 21 और 22 सारे ही पीवाईक्यू आपको कराए हुए हैं। मेरी प्लेलिस्ट आप चेकआउट कीजिए चैनल के अंदर और आपको वो सेशंस मिल जाएंगे। चलिए तो पहला आपका चैप्टर का हेडिंग है फाइनेंशियल सिस्टम, ठीक है। इसके अंदर अगर हम बात करें, पहला चैप्टर है structure and financial of financial institutions, दूसरा है functions of Reserve Bank of India, तीसरा है banking system in India, structure and development financial institution. तो एक्चुअली ये इसी का कैरी फॉरवर्ड है।
ठीक है। तो SIDBI, EXIM bank, NABARD, NHB, NaBFID etcetera, तो डिफरेंट जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस आपके अक्रॉस आते रहते हैं न्यूज़ में, वो सारे ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और आरबीआई का एक फेवरेट क्वेश्चन भी है डिस्क्रिप्टिव में, write a short note on different financial institutions. 2021 में भी पूछा था और उससे पहले 2014 से पहले मल्टीपल टाइम से क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो आगे भी आने की प्रोबेबिलिटी है। तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस एक ऐसा चैप्टर है जिसे आप स्किप नहीं कर सकते, it is very important. News में जो इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस या आप सिलेबस के अंदर डिफरेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के अक्रॉस आते हैं, नाबफिड हो गया, बैड बैंक्स हो गए, ठीक है, N A R C L, I D R C L, तो वो सारे इंस्टीट्यूशंस का आपको पता होना चाहिए। उसके साथ साथ आपका जो नेक्स्ट चैप्टर है वो है functions of Reserve Bank of India, very important, इसके आपको पूरा इन डेप्थ पता होना चाहिए, ठीक है। Different functions of RBI, even जो आपकी आरबीआई एनुअल रिपोर्ट है वो कहीं ना कहीं आरबीआई के जो डिफरेंट फंक्शंस है उनको कवर करती है, और आरबीआई उन फंक्शंस को परफॉर्म करते हुए क्या क्या सक्सेस अचीव किया वो सारी ही वो पब्लिश करते हैं, तो वो रिपोर्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये चैप्टर अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है from objective and descriptive point of view. Banking system, आपका जो पूरा बैंकिंग स्ट्रक्चर है वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। फिर आता है recent development in global financial system and its impact on Indian financial system. ये एक ऐसा चैप्टर है जो पहली बार ऐड हुआ है, बट uh, अगर आप देखोगे इसमें अगर जो करंट अफेयर ओरिएंटेड चैप्टर है इसकी ऐसी कोई स्टैटिक थ्योरी नहीं है। तो अगर आप करंट अफेयर में अपडेटेड होगे, सपोज आपको पता है कि अगर uh, कोई मेजर इवेंट uh, होता है, ठीक है, suppose let's talk about Russia Ukraine war, तो that is a major event that is impacting the global economy, तो उसका इंपैक्ट इंडिया में कैसे आ रहा है वो अपने को पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये चैप्टर एक ऐसा है जो बहुत ही ज़्यादा वेक है बट बहुत ही ज़्यादा करंट अफेयर ओरिएंटेड है, तो अगर आप करंट अफेयर ट्रेस करते आ रहे हो तो ठीक है, नहीं तो इसमें स्टैटिक बहुत कुछ करने की जरूरत नहीं है। फिर आता है role of information technology in banking and finance, यहाँ से डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन बनने के चांस होते हैं, ठीक है। बाकी जो डिफरेंट टेक्नोलॉजीज, इस चैप्टर को अगर मैं बोलूँ तो पहले एक चैप्टर होता था फिनटेक, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी, ठीक है, तो वो कहीं ना कहीं उसका मेकओवर थोड़ा सा यहाँ पे किया गया है। और ये चैप्टर अगेन देखो डिस्क्रिप्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से रेलेवेंट है, ऑब्जेक्टिव ठीक है, करंट अफेयर जो कर रहे होगे अगर आएगा तो वहीं से आएगा, जो आप आरबीआई नोटिफिकेशन से अभी सर्कुलर्स अगर आप वो कर रहे हो तो वहीं से आएगा। देन आपका नॉन बैंकिंग सिस्टम, इसमें आपके एनबीएफसीज वगैरह आ जाते हैं जिनका रेगुलेशन कहीं ना कहीं आरबीआई के अंडर आता है। देन अगर हम बात करें नॉन बैंकिंग तो बैंक छोड़ के बाकी जो फाइनेंशियल सर्विसेज हैं like mutual funds, we can say insurance, pensions, तो इन सब का आपको एटलीस्ट बेसिक लेवल का आइडिया होना चाहिए। न्यूली एडेड टॉपिक है तो इसके बारे में अभी हम क्लैरिटी क्लियरली नहीं बोल सकते, लेकिन एनबीएफसी, एनबीएफसी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसको हम अपने फंक्शंस ऑफ आरबीआई में कवर कर लेते हैं अपने सिलेबस में। तो मैं इसको बोलूँगा कि अगर ठीक है नॉन बैंकिंग में अगर समझ ना आ रहा हो तो एटलीस्ट एनबीएफसी का आपको आइडिया होना चाहिए। Then development in digital payments, ये जो टॉपिक है देखो वैसे तो ये ऑब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, बट करंट अफेयर में बहुत सारे न्यू न्यू इनिशिएटिव आते रहते हैं, तो ऑब्जेक्टिव में अगर कुछ पूछा जाएगा तो करंट अफेयर ओरिएंटेड जो न्यूज़ आ रही है, सपोज इस बैंक ने कोई नया डिजिटल मेथड कोई लॉन्च किया है, समथिंग लाइक दैट, तो वो यहाँ पे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। या आरबीआई की जैसे अभी उसने central bank digital currency CBDC के दो पायलट प्रोजेक्ट्स किए हैं, ई रिटेल में डिफरेंट डिनोमिनेशंस के बारे में बात की गई है, तो वो सारे अपने को करंट अफेयर ओरिएंटेड, अगर ऑब्जेक्टिव आएगा तो current affair oriented, otherwise descriptive इस पे इस चैप्टर से आएगा, ठीक है। देन हम बात करते हैं फाइनेंशियल मार्केट्स। ये टॉपिक बहुत बड़ा है, लेकिन अगर आप ओवर द ईयर्स इस टॉपिक को अगर आपने ऑब्जर्व किया है तो यहाँ पे मनी मार्केट, जहाँ पे आरबीआई का रोल ज़्यादा है कंपेयर टू सेबी, तो वहाँ से क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं ओवर द ईयर्स. तो यहाँ पे आप मनी मार्केट को ना स्किप करें, बाकी primary market, secondary market, money market, capital market, idea तो देखो सब कुछ होना चाहिए, लेकिन मनी मार्केट एक ऐसा है जहाँ डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स आपको पूरे पता होने चाहिए। चलिए दोस्तों फिर आगे चलते हैं थोड़ा सा। अब आ जाता है फाइनेंशियल रिस्क मैनेजमेंट। ये जो है देखो देखो दोस्तों, वैसे आपकी एफएसआर रिपोर्ट ने डिफरेंट टाइप ऑफ रिस्क के बारे में बात की है, तो उनका अपने को आइडिया होना चाहिए। तो वो कहीं ना कहीं एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन या सॉरी एक डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन बन सकता है। बट यहाँ पे अगर हम बात करें ज़्यादातर आपको Basel, PCA, how the risk is being managed in the banking sector, उसका आइडिया होना चाहिए। Then basics of derivative objective point of view से इंपॉर्टेंट है, डिस्क्रिप्टिव बिल्कुल नहीं है, ठीक है। Global financial markets and international banking, ये मैंने एक ऐसा टॉपिक है जो पिछले दो साल से और यहाँ से मैंने कोई क्वेश्चन नहीं देखा है। मैं इसको कहीं ना कहीं अपने अपने एनालिसिस के अकॉर्डिंग इसको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दूंगा। अगर आप, मैं ये तो बिल्कुल नहीं बोलूँगा स्किप करें, बट अगर आपको आइडिया नहीं है तो आप जो करंट अफेयर जो आप ऊपर चैप्टर्स पढ़ रहे हैं, आई थिंक ये कहीं ना कहीं वहीं से हो जाएगा। जो डिफरेंट टाइप ऑफ रिस्क हैं या डिफरेंट टाइप ऑफ इंस्टीट्यूशंस हम इवन ईएसआई में भी पढ़ते हैं, World Bank, WTO and all, तो ये टॉपिक अलग से करने की ज़रूरत, मतलब अगर टाइम कम है तो नहीं है। देन फाइनेंशियल इंक्लूजन एक, एक ये ऐसा टॉपिक है जो कि इस बार की एनुअल रिपोर्ट में भर भर के इसके बारे में बातें हैं, तो अपने को ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से भी पता होना चाहिए कि करंट अफेयर रिलेटेड इससे इनिशिएटिव्स आते रहते हैं, ठीक है, और डिस्क्रिप्टिव भी अपने को पता होना चाहिए। Alternative of alternative sources of finance बनने को तो देखो डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन बन जाए, but not at all relevant from the descriptive point of view. ज़्यादा से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव आना चाहिए। अगेन देखो हर चैप्टर से बनने को कोई भी क्वेश्चन बन जाता है, मैं प्रीवियस ईयर एनालिसिस के बेसिस पे बता रहा हूँ, ठीक है। Private and social cost benefit अगर आप उठा के देखोगे बहुत ज़्यादा इसमें कुछ नहीं है, सिंपल एक बनने को I can say descriptive question बन सकता है। देन पीपीपी, ये जो टॉपिक है इससे ऑलरेडी क्वेश्चन आ चुका है हैम मॉडल के ऊपर, बट स्टिल एक डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन तो बन ही सकता है, इससे कोई बड़ी बात नहीं है। Then corporate governance in banking, दोनों ही एस्पेक्ट्स पे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है, ऑब्जेक्टिव भी डिस्क्रिप्टिव भी। Then union budget again objective descriptive दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, और इस बार पूरी प्रोबेबिलिटी है कि इसमें से डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन भी देखने को मिल सकता है। बेसिक्स ऑफ अकाउंटिंग ऑब्जेक्टिव, ठीक है, ये कहीं ना कहीं आ, मतलब देखो प्रोबेबिलिटी इतनी है कि 90 परसेंट चांस ये है कि इसमें ऑब्जेक्टिव ही आएगा। अब देखो 10 परसेंट का तो मार्जिन लेके चलना पड़ेगा, लेकिन अगर वो क्वेश्चन आएगा तो वो ऐसा नहीं आएगा कि आपको सिंपली जो रेशियोज के बारे में जिक्र है शायद उनसे रिलेटेड ही क्वेश्चंस आएंगे। अब यहाँ पे सर एक चीज़ आती है डाउट जो हर बच्चे के मन में आ रहा है, सर मैं अकाउंटिंग मेरा बैकग्राउंड नहीं है, मुझे कुछ आइडिया नहीं है। तो बेटा देखो सिंपल सी बात है, एटलीस्ट ये जो ये रेशो लिखी है ना यहाँ पे, ये एटलीस्ट इनका आइडिया आपको होना चाहिए। ये जो एक्सेट्रा से पहले, मैं ये नहीं कहता इससे बाहर नहीं आएगा, एटलीस्ट ये रेशो आपको पता होनी चाहिए, इतना आप पढ़ सकते हो, ये एक दो घंटे के अंदर बड़े आराम से कर सकते हो। इस वीडियो के खत्म होने के बाद आइडिया लग गया हो तो एटलीस्ट ये ज़रूर करने ना, थोड़ा सा फाइनेंशियल स्टेटमेंट, बैलेंस शीट क्या होती है, प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट क्या होते हैं, उन्हें रीड कैसे किया जाता है, वो अपने को आइडिया होना चाहिए, ठीक है। देन इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन एक ऐसा टॉपिक है, वैसे इससे ओवर द ईयर्स बहुत ज़्यादा कोई क्वेश्चन आया नहीं है तो ठीक है, लेकिन अपने को पता होना चाहिए इन्फ्लेशन का क्या ट्रेंड चल रहा है, ऑब्जेक्टिव बन सकता है, यू नेवर नो। डिस्क्रिप्टिव के चांसेस, एक ही क्वेश्चन बनता होगा यार कि इन्फ्लेशन को कैसे कंट्रोल किया जाता है, तो मॉनेटरी पॉलिसी, फिस्कल पॉलिसी, तो मॉनेटरी पॉलिसी जो फंक्शंस ऑफ आरबीआई में कवर करते हैं वो ज़्यादा रेलेवेंट है, ठीक है। इन्फ्लेशन एज सच अलग से पूछा गया तो अच्छी बात है, ठीक है, लेकिन इसमें ऐसा बहुत कुछ है नहीं। अगर आप ऊपर के टॉपिक कवर कर चुके, ईएसआई में आप फिस्कल पॉलिसी कर लेते हो, आरबीआई को मॉनेटरी पॉलिसी कराई जाती है तो उस समय इन्फ्लेशन का आइडिया दिया जाता है। बनने को देखो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ज़्यादा बनता है, डिस्क्रिप्टिव आपका ऑलरेडी कहीं ना कहीं जो आप बाकी सब्जेक्ट्स कर रहे हो या बाकी जो टॉपिक्स कर रहे हो उनसे कवर हो जाता है। इसके अलावा देखो यहाँ पे रिपोर्ट्स के बारे में जिक्र है, बहुत सारे बच्चों के मन में डाटा डाउट आ रहा है कि सर ये report on trends and progress of banking ये करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। तो देखो सारा रिपोर्ट एंड ट्रेंड, सारा ट्रेंड आप एफएसआर में कवर कर चुके हो ना, एनुअल रिपोर्ट में कवर कर चुके हो ना, तो अलग से इस रिपोर्ट को कुछ करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। आपके लिए एनुअल रिपोर्ट और financial stability report in finance important है, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों से शायद क्वेश्चन मिल जाए। तो that was about finance guys. अगर आपको आई थिंक आइडिया लग गया होगा, uh, इसके अलावा डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन ओपन है, वहां पे आप कमेंट रेज कर सकते हैं। अब आते हैं management. Management is a subject which is entirely static, entirely static. तो एक एक करके बात करते हैं। इसमें सबसे पहला चैप्टर है फंडामेंटल्स ऑफ मैनेजमेंट। देखो मैनेजमेंट के बारे में मैं एक चीज़ बोलूंगा इस देखो सर यहाँ पे बहुत कुछ है, बहुत सारी बुक्स में बहुत ज़्यादा डिटेल्ड में है कवरेज, हम कितना करें हमें समझ नहीं आ रहा, टाइम कम है, तो उस पर्सपेक्टिव से मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। एटलीस्ट ये जो सिलेबस है, जैसे अगर आप देखोगे किसी भी मोटिवेशन की बुक को उठा के देखोगे तो उसमें भर के थ्योरीज रहती हैं, ये थ्योरी वो थ्योरी भर भर के। तो बेटा देखो सिंपल सी बात है, जैसे आप मोटिवेशन चैप्टर कर रहे हो तो जो यहाँ पे लिखी है छह थ्योरी, ये कर लो, ये ढंग से कर लो। अगर देखो कहीं ना कहीं अगर आपको एलिमिनेशन करना है तो एक्स्ट्रा बिल्कुल मत करो, जो ये सिलेबस लिखा हुआ है बस उतना करके चले जाओ।
डेफिनेटली बहुत अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। मैं ये नहीं कहता कि you would be the topper, but this would be enough to qualify the exam. अगर उतना भी जो यहाँ पे एक एक वर्ड लिखा हुआ है वो आप पढ़ के समझ के चले जाओगे तो आपका डिस्क्रिप्टिव भी हो जाएगा और आपका ऑब्जेक्टिव भी हो जाएगा। हर क्वेश्चन कर पाओगे ये जरूरी नहीं है, लेकिन सिलेक्शन के लिए जितना रिक्वायर्ड है वो कर पाओगे, दैट इज इट। ठीक है, तो उस बेसिस में मैं आपको यहाँ पे चार चैप्टर जो है बहुत इंपॉर्टेंट जो वो बताने वाला हूँ। पहला है आपका फंडामेंटल्स ऑफ मैनेजमेंट, दूसरा है आपका मोटिवेशन, तीसरा है आपका लीडरशिप जो यहाँ पे मेंशन है। ठीक है, मैं एक बार हाईलाइट भी कर देता हूँ, चलो ठीक है, ये वाली यूनिट इंपॉर्टेंट है। देन वन सेकेंड, ये मोटिवेशन जो आपका ये नेक्स्ट कंपोनेंट है, उसके बाद लीडरशिप। ठीक है, तो ये तीन यूनिट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने देखो यहाँ पे पर्सनैलिटी अभी छोड़ा हुआ है, मैं ये नहीं कह रहा कि इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है वो बता रहा हूँ। Fundamentals of management, motivation, leadership and इसके अलावा अगर आप देखोगे नीचे आपका एक चैप्टर है कम्युनिकेशन। इन चार चैप्टर से आपका 50% से मेजर, मतलब 50% से ज़्यादा ऑलमोस्ट पेपर आता ही आता है मैनेजमेंट का। अगर 50 नंबर का पेपर है मैनेजमेंट पोर्शन तो ऑलमोस्ट 25 या उससे ज़्यादा या उसके आसपास इन चार चैप्टर से होगा। You know where you can be a little selective. ठीक है, इसके अलावा जो बाकी चैप्टर है वहां से सर 25 मार्क्स का होगा, तो क्या वहां पे हम सेलेक्टिव हो सकते हैं? तो वहां पे देखो it depends on the RBI. आपको मोटिवेशन का क्वेश्चन जरूर दिखेगा, आपको लीडरशिप दिखेगा, कम्युनिकेशन दिखेगा। तो ये शॉर्ट शॉर्ट जो टॉपिक्स हैं देखो उन्हें स्किप करना कोई समझदारी नहीं होगी। आ, बाकी चैप्टर जैसे एथिक्स है, देखो दोस्तों 2021 में नया नया चैप्टर आया था बट कोई क्वेश्चन नहीं आया। 22 में ऑब्जेक्टिव भी थे, डिस्क्रिप्टिव भी था, तो वो फिर बाकी जो 25 नंबर है वो कहीं से किसी भी टॉपिक से कितने भी आ सकते हैं। ठीक है, तो बाकी तो फिर यही चीज़ हो गया सर आप कौन से टॉपिक को किसके लिए रेलेवेंट बताओगे। इवन बहुत सारे बच्चे अगर मैं बताऊं वो फंडामेंटल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर जो आपका टॉपिक है वो छोड़ के जाते हैं। ठीक है, वो भी वाला टॉपिक जो है वो छोड़ के जाते हैं बहुत सारे बच्चे। बट दो हज़ार आई थिंक इक्कीस या बाईस में there was a question from it, वो सोशोलॉजी से रिलेटेड एक पैसेज का था, तो वहाँ से एक या दो क्वेश्चन उसी टॉपिक से थे ऑब्जेक्टिव। ठीक है, बट वो क्वेश्चन ऐसे थे कि अगर आपको बेसिक आइडिया है ना तो आप बड़े आराम से कर ले जाओगे। बेसिक आइडिया मतलब सब्जेक्ट नहीं, आपको सिंपल वो कंसेप्ट। अब जैसे यार एक चीज़ होती है परफॉर्मेंस अप्रेजल, सपोज कोई आपसे पूछ रहा है what is performance appraisal, management, अगर वो अगर वो वर्ड मैनेजमेंट के साथ एसोसिएट हो जाता है तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं, बट रियल लाइफ में हमसे पूछ लिया जाए तो हम बता देंगे यार किसी की परफॉर्मेंस को मेजर करके उसको अकॉर्डिंगली रिवॉर्ड करना, दैट इज परफॉर्मेंस अप्रेजल।
तो ये जो चीज़ है दोस्तों, ये हमें ध्यान में रखनी होगी कि हर चीज़ ज़रूरी नहीं है वो वो शायद सिंपल बेसिक डिक्शनरी मीनिंग से भी हो सकती हो, ज़रूरी नहीं है उसके पीछे कोई थ्योरी ही हो। वैसे तो मैनेजमेंट का टॉपिक है तो कहीं ना कहीं थ्योरी होगी, बट स्टिल ऐसा ज़रूरी नहीं है। आप एक बार पीवाईक्यू ज़रूर लगाइए, आपको ये बेसिक आइडिया हो जाएगा। तो मैनेजमेंट में देखो मैंने आपको बता दिया चार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ये चार आप बिल्कुल नहीं छोड़ने हैं। बाकी इट्स ऑन योर, मतलब ये आपके डिस्क्रिप्शन पे मैं छोड़ देता हूं कि आप अगर टाइम कम है तो कहाँ सेलेक्टिव हो सकते हो, तो पीवाईक्यू ज़रूर रेफर कर लो। मैं किसी भी टॉपिक को छोड़ने के लिए नहीं बोलूंगा। I am here to tell you just the important. और आरबीआई देखो फेज वन आप देख चुके हो किस तरह का पेपर आता है। तो if you want to be selective, be sure कि जो आप करके जा रहे हो वहां से कुछ भी नंबर नहीं कटेंगे, चाहे वो डिस्क्रिप्टिव हो चाहे वो ऑब्जेक्टिव हो, एज सिंपल एज दैट। और एफएम का जो पेपर है उसमें आपको करंट अफेयर में बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। दो रिपोर्ट्स करनी है, आरबीआई नोटिफिकेशंस करने हैं, सेबी के सर्कुलर करने हैं, और थोड़े से जो डिजिटल पेमेंट्स रिलेटेड जो अपडेट्स आते रहते हैं या फाइनेंशियल इंक्लूजन जो करंट अफेयर आते रहते हैं, मतलब basically banking and financial awareness जो आती रहती है वो आपको करनी है। बाकी पूरा पेपर ऑलमोस्ट स्टैटिक, मतलब मैं अगर बात करूं 70 से 80 मार्क्स तक, सॉरी 65 से 75 मार्क्स तक का पेपर जो है वो स्टैटिक है। तो पहले स्टैटिक पोर्शन पे ध्यान दो, बाकी के 25 शायद आपके ऑलरेडी तैयार हो फेज वन की वजह से, या आप आराम से थोड़े एक्स्ट्रा नोटिफिकेशन सर्कुलर्स वगैरह कर लोगे तो वो ऑलरेडी तैयार हो जाएंगे। बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। फोकस करंट अफेयर का कहाँ ज़्यादा रहता है, वो ईएसआई में रहता है, तो ईएसआई को अकॉर्डिंगली तैयार करिए। So guys that is all about important chapters of FM. तो आई थिंक वीडियो में मज़ा आया हो। तो सिंपल सी बात है, देखो do give me a like, बाकी डाउट रह जाता है तो कमेंट सेक्शन आप लोगों के लिए ओपन है, please do mention your comment and I will be there to answer it. और आप अगर हमारे किसी भी कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं, if you want to enroll for 2024, तो आप हमारा कोड यूज़ कर सकते हैं Y581 फॉर मैक्सिमम डिस्काउंट। किसी भी कोर्स में एनरोल करना है तो this is the code where you can get the maximum discount. तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही। आई होप जो मेरा पर्पस था इस वीडियो को लाने का वो आपको लगा हो, आपको थोड़ा सा शायद जो डिस्ट्रैक्शंस हो रहे थे सोर्सेज के रिगार्डिंग वो आई थिंक अब थोड़ा सा क्लियरिटी आई हो। तो focus on preparation rather than going for the sources, और इंपॉर्टेंट पहले खत्म कर लो, बाकी चीज़ें जब इंपॉर्टेंट बार बार रिवाइज हो जाए तो उसके बाद एक्स्ट्रा भी कर लेना। So this would be my mantra for RBI Grade B Phase 2. So guys, that's all. I'm your mentor V now, signing out.